Hello friends, welcome to GK study. तो आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं HP JOA IT 2022 की जो लेटेस्ट वैकेंसीज आई है उससे रिलेटेड इंपॉर्टेंट सिलेबस के बारे में। टॉपिक वाइज सिलेबस में जो है वो आपको बताऊंगा कि क्या क्या टॉपिक जो है वो आपको पढ़ने हैं, और अगर आप उन टॉपिक्स को पढ़ लेते हो तो आपको कोई और चीज जो है वो पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है जी, तो ये चीज याद रखिएगा। कंप्लीट सिलेबस डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम प्रिपरेशन में बहुत ज्यादा हेल्पफुल होगा। ठीक है, सबसे जरूरी क्या होता है, सबसे जरूरी यही चीज होती है कि आपको ये पता हो कि आपको पढ़ना क्या है। ठीक है, पढ़ सभी लेते हैं, तो टॉपिक आपको यहाँ पर कंप्लीट बताए जाएंगे जो कि सिलेबस है उसको आपको अच्छे से पढ़ना है। टॉपिक वाइज पढ़ोगे, नोट्स बनाओगे तो ज्यादा बेनिफिशियल आपके लिए रहेगा और आपकी बहुत ज्यादा हेल्प करेगा। ठीक है, बहुत सारी वैकेंसीज आपको पता ही है कि आने वाले समय में भी जेओ की आने वाली है। पाँच सौ तो जो है वो एचआरटीसी में भी है, जिसमें से कुछ अभी अनाउंस होगी है, कुछ आने वाले समय में आपको जो है वो देखने को मिलेगी। और प्रीवियस जो भी दो चार नोटिफिकेशन आया आपने देखा होगा कि हर जो भी एचपीएसएससी का नोटिफिकेशन आता है उसमें हर जो आपका नोटिफिकेशन होता है JOAIT के वैकेंसीज जो है वो जरूर होती है। तो ये चीज याद रखिएगा। और भी वैकेंसीज फिर बाद में एड ऑन भी हो जाती है, जैसे प्रीवियस में नौ सौ उनतालीस में हंड्रेड वैकेंसीज जो है वो ऐड की गई थी, तो इस तरीके से बाद में जो है वो वैकेंसीज बढ़ती जाती है। तो ये चीज आप अच्छे से समझ लीजिएगा। तो आगे बढ़ने से पहले HP JOA IT computer GK PDF master course जो है वो लॉन्च कर दिया गया है। ठीक है, इसको लॉन्च करने का वैसे अभी कोई इरादा नहीं था, बट बहुत सारे स्टूडेंट्स के मेल जो है हमें मिले थे कि हमें जो है वो कंप्यूटर से रिलेटेड जो है वो पीडीएफ कोर्स चाहिए जिसमें आपको सिर्फ कंप्यूटर सेक्शन जो है वो करवाया जाएगा और ये आपका जो सेक्शन रहेगा वो इंग्लिश मीडियम में रहेगा। देखिए, इंग्लिश मीडियम में रहेगा तो अगर आप इंग्लिश मीडियम में तैयारी कर रहे हो आपको करनी भी चाहिए, क्योंकि कंप्यूटर इतना इतना ज्यादा टफ जो है वो आपका इंग्लिश मीडियम में नहीं होता है। और 140 क्वेश्चन जो हैं वो आपके कंप्यूटर सेक्शन के आते हैं, ये चीज तो आपको पता ही होगी। यानी कि एक तरीके से समझ लीजिए 70 मार्क्स, 70 मार्क्स बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो 70 मार्क्स का आपका कंप्यूटर से ही आएगा, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट सेक्शन होता है। तो पीडीएफ मास्टर कोर्स इसमें जो है वो लॉन्च किया गया है। 95% आपको डिस्काउंट मिल रहा है फर्स्ट हंड्रेड स्टूडेंट को। कोड आपको यूज करना है JOAIT 2022, जिसमें आपको डायरेक्टली GK STUDY आपको डाउनलोड करना है। और वहां पर जब आप GK STUDY आपको डाउनलोड कर लोगे वहां पर आपको कोर्स दिख जाएगा। कोर्स दिखने के बाद उस पर क्लिक कीजिए, अपने कंटिन्यू कीजिए इंस्ट्रक्शंस पढ़ने के बाद, और उसके बाद जो है वो आप उसको एनरोल कर पाओगे। इंपॉर्टेंट पीडीएफ्स, एमसीक्यूज भी, वैसे एमसीक्यूज तो वाला कोर्स नहीं है, बट एमसीक्यूज आपको एग्जाम के ड्यूरेशन के दौरान जब आपका एग्जाम हो जाता है, जब आपकी तैयारी हो जाती है, तो उस समय प्रोवाइड करवाए जाएंगे। ट्रिक्स कुछ याद करने की, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन जो भी कंप्यूटर जीके से पूछे गए हैं कंप्यूटर सेक्शन से अलग अलग एग्जाम में, जरूरी नहीं है कि जेओए में ही, जितने भी एग्जाम्स में उसको, चाहे वो, अब मैं यहां पर एचपी की बात नहीं कर रहा हूं, चाहे वो सेंट्रल लेवल के एग्जाम हो, ठीक है, क्योंकि पेपर सेटर जो होता है वो कहीं से भी क्वेश्चन उठा सकता है। तो जैसा हमारा सेक्रेटरीट का क्लर्क का कोर्स चला हुआ है, ठीक है, उसमें भी हम क्वेश्चन जो उठाते हैं वो यहां पर ये नहीं है कि एचपी से ही उठाते हैं, एचपी जीके के तो एचपी से उठेंगे, बट जो इंडियन जीके के होते हैं वो डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम्स के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पूछे गए होते हैं, ताकि कहीं से भी जो है वो आपको हेल्प मिल जाए। ठीक है, तो क्लर्क का भी आप ज्वाइन कर सकते हो, उसके लिए आप क्लर्क 2022 कूपन कोड जो है वो यूज कर सकते हो 95% के लिए, और ये फर्स्ट 100 को मिलेगा, ठीक है। तो JOA IT 2022 क्या क्या मिलेगा आप, आपको जो किस किस चीज की पीडीएफ मिलेगी ये आपको आगे जो है वो पता लग जाएगा, ठीक है जी। अभी मैं बताऊंगा आपको जब मैं पूरी डिटेल में सिलेबस बताऊंगा। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले बात करते हैं पोस्ट डिटेल्स के बारे में। देखिए बात करें सबसे पहले की तो पोस्ट कोड 965 है, ठीक है आपका, और टोटल पोस्टेज जो है वो एक सौ अट्ठानवे निकली है, ठीक है। अब इसमें बाद में हो सकता है कि 100 और ऐड कर दे, क्योंकि एचपीएसएससी की मूड की बात है, वैकेंसीज तो बहुत ज्यादा खाली पड़ी है, और जैसे जैसे डिपार्टमेंट से जो है वो वैकेंसीज की जो है वो नोटिफिकेशन आउट होता है कि हमें जो है वो वैकेंसीज चाहिए, हमें जो है वो इस पर फिलअप करनी है, तो वो एड ऑन कर देते हैं। तो एक सौ अट्ठानवे फिलहाल के लिए वैकेंसी निकली हुई है। क्वालिफिकेशन जो है वो ट्वेल्थ है, ठीक है। अब इसमें जो है वो आपको पता ही है इंटू करके 10 जो होता है, फिर आपके और भी कैंडिडेट जो है वो सिलेक्ट होते हैं, ठीक है, टाइपिंग के लिए। तो इसमें जो दो स्टेजेस रहेगी, टाइपिंग टेस्ट और आप मतलब कि रिटन टेस्ट और आपका टाइपिंग। 15 नंबर की इवैल्यूएशन खत्म कर दी गई है, तो आपको बहुत ज्यादा बेनिफिट मिलने वाला है जितनी ज्यादा आप मेहनत करोगे 140 नंबर के लिए, ठीक है। और भी जीके वाला सेक्शन भी होता है, बट मेनली फोकस आपको इस पर करना है। फिर इसके अलावा एक पोस्ट कोड निकला है आपका 1000, जिसमें एक ही पोस्ट है, ठीक है। ये टेक्निकल यूनिवर्सिटी में है आपकी क्वालिफिकेशन, इसमें जो है वो ग्रेजुएशन प्लस डिप्लोमा भी आपका मांगा गया है, ठीक है। आपने ग्रेजुएशन की हो और आपके पास एक साल का डिप्लोमा हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर पाओगे। इसमें भी आपका रिटन टेस्ट और टाइपिंग है, तो इसके बारे में तो हम यहाँ पर बात नहीं करेंगे, ये जस्ट मैंने आपको बताई थी क्योंकि ये भी JOA IT की है। तो अगर आप इसको भी फिलअप करना चाहते हो तो आपके पास ये सारी चीजें होनी चाहिए। हम आज जो बात करेंगे वो करेंगे आपकी पोस्ट कोड नौ सौ पैंसठ के बारे में। टोटल पोस्ट एक सौ अट्ठानवे, क्वालिफिकेशन ट्वेल्थ और रिटन टेस्ट प्लस टाइपिंग जो है वो आपकी होगी, ठीक है। अब यहां पर अगर बात करें हम Exam Pattern के बारे में तो दोनों का सेम रहने वाला है। टोटल क्वेश्चन आपके 200 रहेंगे, टोटल मार्क्स आपके 100 रहेंगे, टाइमिंग आपको 2 घंटे की मिलेगी और नेगेटिव मार्किंग आपकी यहां पर कोई भी नहीं होने वाली है, ठीक है जी। तो एक क्वेश्चन आप करते हो आधा नंबर आपको मिल जाता है, दो क्वेश्चन करते हो तो एक नंबर आपका पक्का हो जाएगा। तो इस तरीके से 140 कंप्यूटर के अगर क्वेश्चन है तो 70 मार्क्स आपके हो जाते हैं। अब आपने अगर अच्छे से कंप्यूटर को कर लिया और आपने यहां पर 60 प्लस मार्क्स भी जो है वो हासिल कर लिए और प्लस आपने थोड़े बहुत जीके में मार लिए, तो आपके चांसेस बहुत ज्यादा हो जाते हैं क्वालिफाई करने के, ठीक है। ये चीज तो आपको भी पता होगी, तो इसलिए फोकस कीजिएगा। बाकी मैं बताऊंगा किस तरीके से आपको करना है, ठीक है जी। तो ये तो हो गई आपकी पोस्ट डिटेल के बारे में। अब यहां पर बात करते हैं पोस्ट कोड 965 के डिटेल्ड सिलेबस के बारे में। डिटेल में बताऊंगा, एक एक टॉपिक बताऊंगा, थोड़ा काम वगैरह अपना छोड़कर जो है वो वीडियो पे ध्यान दीजिएगा, अच्छे से समझिएगा, उसके बाद आपको जो है वो पढ़ना शुरू करना है, अच्छे से उसको कर लीजिएगा। और ये चीजें सारी चीजें जो है वो क्या बोलते हैं आपको सिलेबस में मिलेंगी। जो भी टॉपिक मैं यहां पर बताऊंगा वो जो हमने को, अपना कोर्स लॉन्च किया है उसमें आपको सारे की पीडीएफ मिलेगी, अच्छे से तैयारी जो है वो आपकी होगी।
तो सबसे पहले अगर बात करें, यहां पर मैं सिलेबस आपको पहले शॉर्ट में बता देता हूं। देखिए syllabus relating to computer science, computer science से related syllabus, computer application, information technology, information technology enable sectors, information practice prescribed as essential qualification, ठीक है। तो 140 क्वेश्चन जो है वो आपके इनमें से पूछे जाएंगे, जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट आपका सेक्शन है, ठीक है जी। उसके बाद नेक्स्ट आता है आपका general knowledge of, including general knowledge of Himachal Pradesh, यानी कि आपकी इंडियन जीके हो गई प्लस आपकी हिमाचल जीके हो गई, बट इसमें सिर्फ आपके 60 क्वेश्चन आते हैं। फिर उसमें आपके करंट अफेयर भी होते हैं, एवरीडे साइंस भी होती है, लॉजिक भी होती है, सोशल साइंस भी होती है, जनरल इंग्लिश भी होती है और जनरल हिंदी भी होती है। तो सिक्सटी क्वेश्चन मिक्स करके उसके आते हैं, ठीक है जी। तो ये चीज आप जो है वो ये चीज आप खुद से भी जो है वो तैयार कर सकते हैं। थोड़ी सी आपको ऊपर ऊपर से आपको जो है वो जीके पढ़नी है, उसके बाद आपको करंट अफेयर पढ़ लेने हैं, ठीक है। हो सकता है कि लास्ट में हम भी जो है वो इसमें पीडीएफ जो है वो आपके साथ शेयर कर दें, बट जो मेनली फोकस हमारा कोर्स है वो रिलेटेड है आपके 140 नंबर से। हमारा मकसद है आपको 140 नंबर जो है वो क्लियर करवाना। बाकी इसको तो आप, आप मुझे पता ही है खुद से भी जो है वो तैयार कर लेंगे, क्योंकि ये सिक्सटी क्वेश्चन ही जो है आपसे पूछे जाएंगे, यानी कि थर्टी मार्क्स का, ठीक है। अगर ये भी नहीं होगा तो इसको भी बाद में हो सकता है कि पीडीएफ ऐड कर लें, बट कोर्स में जो होगा वो एक सौ चालीस का। अब यहां पर डिटेल में बात करते हैं। सबसे पहले देखिए digital literacy fundamental basic of computers आपको रीड करना है जब भी आप तैयारी करोगे। अगर तो आप कोर्स ज्वाइन कर रहे हो तो वहां पर तो आपको जो है वो पूरा डिटेल में मिलेगा, आपको वहां से पढ़ना है, पीडीएफ आपको मिल जाएगी, वो वहां पर आप पढ़ पाओगे। बट अगर आप नहीं कर रहे हो तो सबसे पहले आपको पढ़ना है computer system characteristics, basic application and components, जैसे कि आपके सीपीयू हो गए, वीडियो हो गए, कीबोर्ड ईटीसी हो गए, ठीक है जी। मतलब जो भी आपका कंप्यूटर सिस्टम होता है उसकी बेसिक एप्लीकेशन होती है, क्या क्या उसकी कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, ये चीज आपको पढ़नी है। देखिए आठ सौ सत्रह से आपको यह पता लग गया होगा कि क्वेश्चन का ले, जो लेवल होते हैं वो कितना हाई जा सकता है। मतलब आपसे एचटीएमएल वगैरह के बहुत ज्यादा क्वेश्चन पूछे गए थे। फिर आप एचटीएमएल अच्छे से पढ़ के गए बहुत ज्यादा डिटेल में, ठीक है, तो आपसे नौ सौ उनतालीस में जो है वो बेसिक बेसिक क्वेश्चन भी पूछ लिए गए थे। जैसे फॉर एग्जांपल कैरेक्टरिस्टिक्स से कंप्यूटर की आया था कि भाई कंप्यूटर जो है वो बिना थके काम कर लेता है, ये किस कारण होता है। तो ये आपका कैरेक्टरिस्टिक्स से था कि कंप्यूटर की कैरेक्टरिस्टिक्स जो है वो क्या क्या होती हैं। तो यहां पर आपको ये चीज तो क्लियर होगी होगी कि कोई भी सेक्शन आपको छोड़ना नहीं है। आप ये नहीं बोल सकते कि भाई एचटीएमएल से ही आएगा या फिर आपका सी प्लस प्लस से ही आएगा या फिर आपका जावा से ही आएगा, आपका जो है वो बेसिक से कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होने वाला है। तो शुरू से लेकर लास्ट तक आपको कंटिन्यूटी में चलना पड़ेगा, तभी जाकर जो है वो आप अपना कंप्यूटर सेक्शन जो है वो कवर कर पाओगे, ठीक है जी। तो फिर आपके बाद उसके बाद इनपुट डिवाइसेस हो गए, माउस हो गया, कीबोर्ड हो गया, स्कैनर हो गया। स्कैनर के डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स होते हैं, जॉयस्टिक क्या होती है, लाइट पेन क्या होता है, डिजिटल कैमरा क्या होता है, ओसीआर क्या होता है, एमआईसीआर, एमआईसीआर की नौ सौ उनतालीस में फुल फॉर्म आ रही थी, ठीक है, आई थिंक वो भी चीज आपने देखी होगी। तो ये सारा किसमें आता है, बेसिक ऑफ कंप्यूटर्स में आता है। बार कोड हो गया, रीडर हो गया, मैग्नेटिक स्ट्रिप रीडर हो गया, आउटपुट डिवाइसेस हो गए आपके monitor, video, printer, plotter, speaker, projector, concept of computer memories हो गया, जैसे कि रैम हो गया, रोम हो गया, रैम के टाइप कितने होते हैं, रोम के टाइप कितने होते हैं, स्टोरेज डिवाइसेस क्या होते हैं, सेकेंडरी मेमोरी क्या होती है, hard disk, CD, DVD, pen drive, unit of memory, nibble, bits, Byte, kilobytes, megabyte, gigabyte, terabyte, ये क्वेश्चन डायरेक्टली आ रहा था। ये चीज आपने देखी होगी जिन्होंने एग्जाम दिया होगा कि भाई इनको जो है वो बढ़ते क्रम में लगाओ, ठीक है। तो ये चीज कहां से आई थी? ये आई थी आपकी बेसिक ऑफ कंप्यूटर से। अगर आपका बेसिक ऑफ कंप्यूटर क्लियर है, वो चीजें जो है वो आपको तब पता लगी। और ये सारा आपको जो है वो बिल्कुल टॉपिक वाइज जो है वो कोर्स में कवर करवाया जाएगा कि भाई इस तरीके से आपको जो है वो पढ़ना है। पढ़ना आपका काम है। देखिए हमारा काम आपको मटेरियल प्रोवाइड करवाना है ताकि आपको कहीं और ढूंढने की जरूरत ना पड़े, बट पढ़ना तो जो है वो आपको ही पड़ेगा। तो ये सेक्शन हो गया आपका बेसिक ऑफ कंप्यूटर का। फिर आता है आपका digital documentation word processing elementary, जो कि बेसिक होता है। MS Word, introduction to word processor, creating, saving, opening and print and preview, ठीक है, print and print preview, closing of document, editing and formatting of a document, text style, cut, copy, paste, redo, undo, ये आपको पता ही होगा, रीडू अंडू से रिलेटेड क्वेश्चन भी आया था अभी कि भाई किस तरीके से जो है वो रीडू किया जाता है। Bold, italic, underline, font type, size, colour change, alignment of text, इससे भी रिलेटेड क्वेश्चन आया था। मैं आपको साथ साथ इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको क्लियर हो जाए कि क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अलाइनमेंट ऑफ टेक्स्ट का आया था, लेफ्ट, राइट, सेंटर और जस्टिफाइज, वहां पे टॉप दिया हुआ था कि इनमें से कौन सा नहीं है, तो टॉप नहीं था जो अभी आपका पेपर हुआ था। मार्जिन हो गया, लेफ्ट, राइट, टॉप और बॉटम, ठीक है, scroll formatting, paragraphs with line and paragraph spacing, adding header and footer, page numbering, using grammar and spell check utility, ठीक है। तो ये सारे किसमें आते हैं आपके एमएस वर्ड, यानी कि एमएस वर्ड अगर आप कर रहे हो तो आपको एक एक चीज एमएस वर्ड के बारे में पता होनी चाहिए। ये तो आपको क्लर्क में भी पूछा जाएगा कि भाई किस तरीके से कट करते हैं, किस तरीके से पेस्ट करते हैं, कौन सी शॉर्टकट कीज होती है, कौन सी नहीं होती है, किस तरीके से आप अलाइन करोगे, किस तरीके से आप अलाइनमेंट सेट करोगे, मार्जिन के कौन से होते हैं, किस तरीके के होते हैं, मार्जिन का गैप कैसा होता है, कितना कितना उनमें डिफरेंस होता है, ये सारी चीजें आपको पता होनी जो है वो बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है जी। तब अगर आप सीरियस कैंडिडेट हो, अगर तो आपको करना ही है तो आप हरियंत उठा सकते हो, वहां से पढ़ सकते हो, बट अगर आप सीरियस हो तो आपको करनी पड़ेगी, ठीक है जी। नेक्स्ट की बात करें तो basic concept of operating system, ये आ जाता है आपका important. Introduction of MS window, basic concept of operating system and its functions, desktop, icon on the desktop, my computer हो गया, जैसे कि रिसाइकल बिन, क्वेश्चन आता है कई बार रिसाइकल बिन से कि जब आप फाइल को डिलीट करते हो तो वो कहां पर जाती है, तो वो जाती है आपकी रिसाइकल बिन में। ये हो गया। टास्क टास्क बार जो होता है उसमें कौन कौन से किस तरीके से होता है, जब आप किसी चीज को जो है वो नया नया इंस्टॉल करते हो तो वो कहां पर जाता है, ये सारी चीजें आपको जो है वो यहीं पर मिलेंगी जब आप इसके बारे में पढ़ोगे। Start menu, menu selection using mouse, running an application, setting system date and time, window explorer to view file, ये सारी चीजें जो है नोटपैड, वर्ड पैड, पेंट, ठीक है, calculator, documents, music, pictures, control panel, mouse button functions, इनके सबके बारे में आपको जो है मैक्सिमाइज करना, मिनिमाइज करना, फाइल और फोल्डर को डिलीट करना, ठीक है, ये सारी चीजें आपको पता होनी जरूरी है। और ये एक चीज और मैं आपको बता दूं, आपके पास लैपटॉप हो, कंप्यूटर हो, तो इन चीजों को जितना ज्यादा आप अप्लाई करोगे उतना ज्यादा जो है वो आप सीखोगे, ठीक है जी। फिर आता है digital presentations PowerPoint, MS PowerPoint के बारे में इंट्रोडक्शन, उसके बारे में क्रिएटिंग, सेविंग, ऑपरेटिंग जो है वो opening presentation, इससे भी रिलेटेड एक क्वेश्चन आ रहा था, अगर आपको याद हो, जो आपका शायद से ट्रांस एनिमेशन से रिलेटेड था या ट्रांजिशन से रिलेटेड था, आई थिंक दो एक से दो क्वेश्चन जो है वो उससे भी थे। तो आप ये आई थिंक मैं साथ साथ इसलिए बता रहा हूं ताकि आपको क्लियर हो जाए। Concept of slide show, basic element of slide, different elements of slide layout, ठीक है, लेआउट में कौन सा होता है, लेआउट से रिलेटेड भी क्वेश्चन आ रहा था, ओरिएंटेशन से रिलेटेड यानी कि जो आपकी कौन कौन सी टाइप की ओरिएंटेशन होती है, ठीक है। फिर आपका types of view of slide, normal slide, shorter and slide show, editing and formatting of slide, adding title and subtitle, text, backgrounds, watermark, header and footer, numbering of slides, insert picturing in slide, design, template, animation, sound and transition effect, इन सब के बारे में जो है वो आपको पावर पॉइंट में पढ़ना है अगर आप पावर पॉइंट कर रहे हो, ठीक है जी। ये समझ आ गया। लैंडस्केप और वो आया था आपका, ठीक है, तो ये चीजें आपको पढ़नी पड़ेगी। फिर अगर नेक्स्ट की बात करें तो आपका आता है डिजिटल लिटरेसी, ये एडवांस आ जाती है, जैसे कि हैंडलिंग ऑफ ओवरहेड प्रोजेक्टर्स, ठीक है, डिजिटल स्क्रीन जैसे एलईडी के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, एलसीडी के बारे में, प्लाज्मा, डिजिटल ग्राफिक प्लॉटर्स, ठीक है, प्लॉटर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, डिफरेंट टाइप ऑफ प्रिंटर्स के बारे में आपको पता होना चाहिए, कौन कौन से प्रिंटर होते हैं, फैक्स मशीन के बारे में आपको पता होना चाहिए, स्पीकर्स तो देखिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं बट फिर भी आपको पढ़ना पड़ेगा क्योंकि कुछ भी आपसे जो है वो पूछा जा सकता है। उसके बाद digital documentation, word processing advance के बारे में बात करें तो MS Word, introduction to word processor, creating, saving, opening, print, print preview, closing of document, clip art and pictures, inserting word art, page setting, ये सब कुछ, डिलीट, फॉर्मेट, प्रिंटर, मतलब कि ये क्यों दिया गया है, ये इसलिए दिया गया है merging cells, splitting cells, using auto format, कि अगर आपसे पूछ लिया जाए कि अगर किसी संबल को जो है वो आपको इंसर्ट करना है तो उसके लिए स्टेप क्या होंगे, तो आपको पता होना चाहिए उसके लिए स्टेप क्या होंगे, ठीक है। तो ये चीज जो है वो आपको याद रखनी है। नेक्स्ट है आपका नेटवर्क एंड इंटरनेट कंसेप्ट, जैसे introduction to network, classification of networking, network क्या है, उसकी क्लासिफिकेशन क्या है, LAN, MAN, WAN, PAN, difference of networks, ठीक है। इंटरनेट के बारे में history of internet, types of web browser, Internet Explorer, Google Chrome, Opera, Mozilla Firefox, browsing internet through various search engine such as Google, Yahoo, Bing और ईमेल, तो इनके बारे में आपको पता होना जरूरी है। इनसे रिलेटेड हिस्ट्री, गूगल कब बना था, ओपेरा कब आया था, इंटरनेट कब आया था, क्या क्या चीजें हुई हैं, इंटरनेट में बदलाव क्या है, ये सारी चीजें आपको पता होनी जरूरी है। फिर आता आपका डिजिटल डेटा टेबुलेशन स्प्रेडशीट यानी कि एमएस एक्सेल, तो इसके बारे में जितना भी इंपॉर्टेंट है ये तो आपको पता ही होगा कि भाई कौन कौन से इसके sum, average, maximum, minimum, if, क्या क्या कोडिंग इसमें यूज की जाती है, ठीक है, कौन कौन से फॉर्मूले यूज किए जाते हैं, ये एमएस एक्सेल से रिलेटेड क्वेश्चन जो है वो बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं, तो इसको आप ध्यान से पढ़ लीजिएगा। एडिटिंग क्या होती है, फॉर्मेटिंग कैसे होती है, इसमें जो है वो क्लोज कैसे करते हैं स्प्रेडशीट्स को, इसमें आपका जो है वो सेल कैसे होते हैं, रो क्या होते हैं, कॉलम क्या होते हैं, ये सब कुछ आपको जो है वो एमएस एक्सेल में पढ़ना है, ठीक है। ये कैसे आपको इंसर्ट करना है कॉलम्स को, कैसे डिलीट करना है, कैसे रो को इंसर्ट करना है, कैसे आपको सेल को इंसर्ट करना है, कैसे फॉर्मेट करना है, ये सारी चीजें आपको इसमें पढ़नी है, ठीक है जी।
आगे बढ़ते हैं, अगला जो है वो है कंप्यूटर एंड इट्स एप्लीकेशन, ये तो मैंने आपको बता ही दिया है। Block diagram of computer, generations of computer, generations कौन कौन सी इंपॉर्टेंट जनरेशन है कंप्यूटर की, मेमोरी तो मैंने आपको बता दी, ठीक है, इनपुट एंड आउटपुट डिवाइसेस बता दिए, बाइनरी नंबर डेसिमल नंबर, ठीक है, बाइनरी नंबर से डेसिमल में कन्वर्ट करना और डेसिमल से बाइनरी में कन्वर्ट करना, ये आपको आना चाहिए, conversion between binary and decimal number system, ठीक है जी। फिर आपका डिजिटल नेटवर्क एसेंशियल, जैसे कि internet fundamentals, information technology and the internet, web browsing, multimedia on the web, web search engine, email के बारे में आपको कंप्लीट पता होना चाहिए, कौन कौन से प्रोटोकॉल जो है वो यूज किए जाते हैं। इंटरनेट सिक्योरिटी के बारे में, जैसे कि आपका जो वायरसेस आ जाते हैं, ठीक है, उसके रिगार्डिंग जो है वो कौन कौन सी चीजें यूज की जाती है। Need of computer network, data communication fundamentals, analogue and digital signal transmission, transmission models जैसे कि guided media, twisted pair, coaxial cable, optical fibres, unguided transmission media जैसे कि radio waves, microwave, satellite, wifi network classification कौन कौन सी होती है, लैन, मैन, मैन और पैन, ठीक है, वैन और पैन, ठीक है। तो ये सारी चीजें आपको जो है वो पढ़नी है। ये देखने में आपको यूं लग रहा होगा कि भाई चलो चलो टॉपिक वाइज है, बट जब आप इसको डिटेल में पढ़ोगे ना तो ये बहुत लेंथी चीजें जो है वो आपको देखने को मिलेगी। फिर आता है आपका डेस्कटॉप पब्लिकेशन में, जैसे concept of desktop publishing, application of DTP, comparison of DTP with word processing, introduction to page maker, creating a new publication using page maker, saving a file in page maker, page maker क्या होता है, various tools in page maker, ठीक है, designing page, master pages, header, footer, ये सारी चीजें जो है वो प्रिंटर से रिलेटेड आपको पढ़नी है, ठीक है। अब मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज आती है जिसके बारे में बहुत ज्यादा क्वेश्चन जो है वो कई बार आ जाते हैं, HTML, introduction to web page designing using HTML, creating saving an HTML document, element कौन कौन से होते हैं HTML में, ठीक है जी, designing web pages using the following element जैसे HTML, head, title, body, background, BG colour, text, link, a link, link, ठीक है, वी लिंक, लेफ्ट मार्जिन, ठीक है, टॉप मार्जिन, फॉन्ट जैसे फॉन्ट में होता है कलर, साइज, फेस, फिर बेस फॉन्ट जैसे कि attribute, colour, size, face, centre B R, B R जैसे break, H R horizontal rule, attribute, size, width, align, nose head, colour, ये सारी चीजें जो हैं वो आपको पढ़नी है, ठीक है। कौन कौन से जो है वो एलिमेंट आपके HTML में यूज किए जाते हैं, क्या क्या कोडिंग जो है वो यूज की जाती है, ये मैंने आपको पहले जो है वो वीडियोस कराई भी थी, उसमें से बहुत सारा क्वेश्चन जो है वो पूछे गए थे। तो ये सारी चीजें आपको कोर्स में मिलने वाली है, ठीक है। नेम, हर्फ, टाइटल, आल्ट कौन कौन से कहां कहां पर यूज होते हैं, ठीक है। इमेज इंसर्ट करनी है तो आप क्या यूज करोगे, हर्फ यूज करोगे, टाइटल यूज करोगे, ऑल्ट यूज करोगे, एसआरसी यूज करोगे कि क्या यूज करोगे, ठीक है। हेडिंग्स कितने टाइप की होती है ये भी मैंने आपको कराया था कि H1 से लेकर H6 तक हेडिंग होती है, तो छह टाइप की होती है। तो ये सारी चीजें आपको HTML में देखने को मिलेंगी, तो उस तरीके से आपको जो है वो तैयारी करनी है, ठीक है जी। अगला जो है वो डिजिटल इमेज एडिटिंग है, जैसे कि क्लासिफिकेशन ऑफ इमेजेस, जैसे बिटमैप होती है, वेक्टर इमेजेस होती है, इमेज टाइप होते हैं, ठीक है। उसके बाद आपकी किस तरीके से आपको सेव करना है, टूल बॉक्स कैसे करना है, ठीक है, लेयर्स कैसे, ड्राइंग विद पेन टूल से आप कैसे ड्राइंग, ये सारी चीजें जो है वो आपकी किस तरीके से होती है कि आपको ये पता होना चाहिए कि कैसे आप उस स्टेप तक जो है वो जा सकते हो, ठीक है जी।
फिर आपकी नेटवर्किंग होगी, fundamental introduction of networking, inter internet working servers, ठीक है, सर्वर्स के बारे में, need to web publishing, web languages, JavaScript introduction के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है जी, जावास्क्रिप्ट के बारे में दिया हुआ है directly, JavaScript fundamental, features of the JavaScript language to design client side variable data types operators, तो सारा कुछ आपको जो है वो इसके बारे में पढ़ना पड़ेगा। उसके बाद आता है आपका <clears throat> मल्टीमीडिया एप्लीकेशंस। तो इसमें जो भी मल्टीमीडिया एप्लीकेशन होती है, जो साउंड से रिलेटेड होती है, वीडियो एडिटिंग से रिलेटेड होती है, उनको आपको यहां पर जो है वो कवर करना पड़ेगा, क्या क्या होता है। ये इतना ज्यादा जो है वो नहीं पूछा जाता, बट फिर भी आपको थोड़ा बहुत इसके बारे में पढ़ना पड़ेगा, ठीक है जी। फिर आता है आपका network operating system, basic network concept, overview and history of Linux, Linux kernel, Linux resources, advantages of Linux, creating and viewing files, basic shell concept, shell command, ठीक है जी, ये साइबर लॉज के बारे में, ठीक है, और एडिटर, ये सब कुछ आपको लिनक्स और यूनिक्स के बारे में पता होना चाहिए, और कब कब इनकी हिस्ट्री क्या थी वो ज्यादातर क्वेश्चन जो है वो उससे आते हैं। फिर hardware and network operating system maintenance, network security, ठीक है, and IT career opportunities, window NT, its advantages, difference between Linux and window NT, और जितने भी विंडोज के लेटेस्ट वर्जन आए हैं उनके बारे में, जीयूई जीयूआई के बारे में आपको पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, सिस्टम डिस्क को मैनेज करने के लिए कंसेप्ट उसके क्या क्या होते हैं, माउंट पॉइंट व्यू क्या होता है, ये सारा आपको जो है वो पढ़ना पड़ेगा। शेल स्क्रिप्टिंग जो है वो क्या होती है, क्वेश्चन जो है वो कहीं से भी आ सकता है, तो ये चीज आपको देखनी पड़ेगी। उसके बाद आता है आपका कोरल ड्रॉ। ये कोरल ड्रॉ से भी रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं, various components of Corel Draw window, ठीक है, तो कोरल ड्रॉ से रिलेटेड डिजाइनिंग लोगो जितने भी इंपॉर्टेंट है, ये सारी चीजें जो है वो आपको पढ़नी है। उसके बाद आता है आपका ड्रीम व्यूवर, ठीक है, X H T M L, difference between X H T M L और एच टी एम एल में क्या होता है, फंडामेंटल ऑफ वीएचपी के फंडामेंटल्स क्या होते हैं और उससे रिलेटेड एरेज क्या होते हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन भी आता है, पहले 817 में पूछे गए थे, एरेज के फंक्शंस क्या क्या होते हैं, ये सारी चीजें जो है वो आपको पढ़नी है, ठीक है जी। उसके बाद बात करें आपकी basic of database management, database system, ठीक है, problems of traditional file oriented approach, three levels architecture of BDMS, database management system, DBA का रोल क्या होता है, ठीक है, एसक्यूएल स्टेटमेंट्स क्या होती है, कंसेप्ट ऑफ कीज क्या होता है, टीसीएल स्टेटमेंट क्या होती है, एसक्यूएल के फंक्शन क्या होते हैं, ठीक है, रैशनल डेटाबेस मैनेजमेंट सिस्टम की डिसएडवांटेजेस और एडवांटेजेस क्या होती है, ये आपके सारे जो है वो आपको पढ़ना पड़ेगा। फिर आता है आपका पीएल और SQL block structure, basic of PL और एसक्यूएल, यानी कि एसक्यूएल से जो रिलेटेड क्वेश्चन आपसे बहुत बार पूछे जाते हैं, ट्रिगर्स क्या होते हैं, टाइप ऑफ ट्रिगर्स क्या होते हैं, रो लेवल ट्रिगर्स क्या होते हैं, स्टेटमेंट लेवल ट्रिगर्स क्या होते हैं, ये सारी चीजें आपको पढ़नी पड़ेगी। देखिए प्लस टू जो है वो क्वालिफिकेशन है आपकी जेओ IT की, तो प्लस टू तक का सिलेबस मैं आपको बता रहा हूं, ये सारा कुछ जो है वो प्लस टू तक है। आप ये नहीं बोल पाओगे कि भाई हमें इनमें से क्वेश्चन जो है वो क्यों पूछे जाएंगे।
क्योंकि पूछे जाएंगे वो डिपेंड करता है पेपर सेटर के ऊपर, बट यहां पर हमारा काम है आपको हर चीज जो है वो प्रोवाइड करवाना। फिर इंटरनेट से related concept of net banking, online submission, ये सारी चीजें इंटरनेट से रिलेटेड जो है वो आपको पढ़नी पड़ेगी, ठीक है जी। इसके अलावा आपको क्या करना है, फुल फॉर्म्स पढ़नी है कंप्यूटर सेक्शन की, ठीक है। उसके बाद आपके कंप्यूटर टाइप्स जो भी होते हैं, इन्वेंशंस, फाउंडर कौन कौन थे और वायरस और इसके टाइप्स, और ये आपका जो है वो कंप्लीट सिलेबस हो जाएगा, इसमें से कुछ भी जो है वो नहीं बचेगा। और अगर आप हमारा कोर्स ज्वाइन करते हो पीडीएफ कोर्स, तो आपको सारा मटेरियल जो है वो उसमें मिलने वाला है डे बाय डे। कल से मटेरियल मिलना जो है वो शुरू होगा। आज इसलिए लॉन्च किया क्योंकि फर्स्ट हंड्रेड के लिए जो है वो आपका सर्वर पर कोई लोड ना पड़े, तो फर्स्ट हंड्रेड जो है वो आपका जो आपका JOAIT 2022 है, ये कूपन कोड यूज कर कर जो है वो बाय कर सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीजें जो हैं वो आपको मैंने बता दी। अगर आप कोर्स में नहीं इन्वॉल्व हो रहे हो, इन मतलब कि इनरोल नहीं कर रहे हो, तो आप अपने हिसाब से तैयारी कीजिएगा, बट एक चीज याद रखिएगा, इसके नोट्स बना लीजिएगा, तभी आपको जो है वो फायदा होगा इसको बाद में रिवाइज करने के लिए, ठीक है। बाकी कोर्स हमने लॉन्च कर ही दिया है, ठीक है। कोई भी आपको जानकारी चाहिए हो कोर्स से रिलेटेड JOAIT की, इंग्लिश में होगा कोर्स, एक चीज याद रखिएगा, nine eight eight two zero six one zero two two पर आप जाकर जो है वो व्हाट्सअप कर सकते हैं। कॉल कोई भी यहां पर पिक नहीं की जाएगी, सिर्फ आप व्हाट्सअप कर सकते हैं, क्योंकि आपको व्हाट्सअप सपोर्ट जो है वो यहां पर मिल रहा है। थैंक्स फॉर वॉचिंग, बहुत जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो के साथ।